ओम श्री गणेशाय नमः। राधा राधा दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल Vrat Katha Astrologer में स्वागत है। दोस्तों, सावन का बहुत ही पावन महीना चल रहा है और sawan somwar का सबसे अधिक महत्व बताया गया है और इस बार sawan somwar में बहुत ही अद्भुत योग बनने जा रहा है। सोमवार है और अष्टमी है और साथ ही इस दिन बहुत ही दुर्लभ योग बना हुआ है, गज केसरी योग बना हुआ है। दोस्तों, इस दिन किया जाने वाला बहुत ही अद्भुत उपाय हम आपको बता रहे हैं। दोस्तों, अगर आपकी कोई भी ऐसी मनोकामना है जो लंबे समय से पूरी नहीं हो पा रही है तो आप इस उपाय को अवश्य करें। दोस्तों, मनोकामना पूर्ति के लिए आप इस उपाय को अवश्य करें। आपकी कोई भी मनोकामना है, चाहे संतान की है, धन की है, नौकरी की है, विवाह की है, तो इस उपाय को अवश्य करें। दोस्तों, इस उपाय को घर का कोई भी सदस्य कर सकता है। उस उपाय को जानने से पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को ही प्रेस कर दें, जिससे मेरी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, ये उपाय तो बहुत ही सरल है, लेकिन आपको उसी विधि से करना है जिस विधि से हम आपको बताने जा रहे हैं। दोस्तों, इस उपाय को करने के लिए आपको मात्र एक तांबे का लोटा लेना है, उसमें शुद्ध जल भरें और थोड़ा सा आपको गंगा जल डालना है और आपको साथ में लेना है एक बेलपत्र। बेलपत्र देखिए बिल्कुल भी खंडित नहीं होना चाहिए। तीन पत्तियों का जो बेलपत्र होता है उसका कोई भी पत्ता कटा-फटा नहीं होना चाहिए, बिल्कुल साबुत और स्वच्छ होना चाहिए। और साथ में लेना है आपको शहद। दोस्तों, थोड़ा सा आपको शहद लेना है और आपको लेना है एक चावल का दाना। दोस्तों, इन सभी वस्तु को लेकर आपको शिव मंदिर में जाना है और सबसे पहले जो बेल पत्र है उसकी जो बीच वाली जो पत्ती होती है उस पर आपको अपनी अनामिका उंगली से शहद लगाना है। थोड़ा ज़्यादा शहद लगा लें। और जो चावल का दाना है, एक चावल का दाना जो आपने लिया है उसको अपने सीधे हाथ में रखें, अपनी मनोकामना बोलें और सोमेश्वर महादेव का ध्यान करके आपको जहाँ पर आपने शहद की बिंदी लगाई है, देखिए बेलपत्र की जो चिकनी साइड होता है उस साइड से आपको शहद लगाना है और 11 बार आपको अपनी मनोकामना बोलनी है। चावल के दाने को अपने सीधे हाथ में रखकर उस चावल के दाने को आपको शहद जहाँ पर बिंदी लगाई है उसमें चिपका देना है। उस बेल पत्र को आपको शिवलिंग पर चिकनी साइड से ही मतलब चढ़ा देना है और ऊपर से आपको जो एक लोटा जल लेके गए हैं, ओम नमः शिवाय या सोमेश्वर महादेव का ध्यान करते हुए आपको वो एक लोटा जल शिवलिंग पर चढ़ा देना है। साथ ही दोस्तों, इस दिन भगवान शंकर को भोग भी अवश्य लगाएं। अगर आप संतान की इच्छा रखते हैं तो दो केले शिवलिंग पर अवश्य चढ़ाएं अपनी मनोकामना बोलकर, और पूजा करने के बाद उसमें से एक केला अवश्य ही उठा लाएं। और अगर आप गर्भवती हैं तो पूरा केला आपको खाना है। अगर आप संतान के लिए ये उपाय कर रहे हैं तो पति पत्नी आधा आधा उस केला को ग्रहण कर लें। देखना आपकी जो भी मनोकामना है वो अवश्य ही पूरी होगी। दोस्तों, ये मनोकामना पूर्ति उपाय है। इस उपाय को आपको देखिए पांच बार करना है। आप सोमवार के दिन कर सकते हैं, प्रदोष में कर सकते हैं, जो सावन शिवरात्रि यानी जो मासिक शिवरात्रि आती है उसमें कर सकते हैं। तो ऐसे आपको पांच बार इस उपाय को करना है। देखना आपकी इच्छा बहुत ही शीघ्र पूरी होगी। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक शेयर जरूर करें। आप सभी को ओम नमः शिवाय।